बाजपा के खेमे में नगर निकाय चुनाव की जीत के जश्न का शो अब थमने लगा है तो समाजवादी पार्टी के खेमे में हार के नतीजों में ही जीत के समिकर तलाशे जा रहे हैं अगर हम परणाम करनाटक का देखें और उत्तर प्रदेश का निकाय के चुनाव को देखें वहाँ जनता ने परणाम ऐसा दिया है कि भारती जनता पार्टी देश से बाहर जाएगी ये बता रहा है कि आने वाले समय में भारतिय जनता पार्टी न केवल जहां करनाटक से साफ हुई है उत्तरपदेश या अन्य राजों से भी भारतिय जनता पार्टी का सफाय होगा अखिलेश बोट प्रतिशत के हिसाब में चुटे है और कोशिश इस बाग की है कि इस निराशा जनक नतीजे में सपा समर्थकों के लिए मनोबल बढ़ाने वाली बात तलाशी जाए अखिलेश का दावा है कि बुनियादी मुद्वों पर आँखिकार जनता भाजपा को सबक सिखा कर दम लेगी जो तखलीव वैसी दिख रही है तो क्या बदला एंग साल में राजनीती की भविष्य रेखा भले ही अभी धुंधली हो। दोहजार चौबीस में क्या होगा इसकी भविष्यवानी मुश्किल हो। लेकिन नगर निकाय चुनाओ के नतीजों के आधार पर इसकी रणनीती का ताना बान अभी से बुना जाने लगा है। भले ही नगर निका को खयाली फुलाव करारते रही है। सब्सक्राइब से पहली परिणाम आने से पहली कह दिया तूम। और वो लोग लोगतंत्र में जो जनादेश का सम्मान करना चाहिए सब राजनितिक दलोगों। पूर जनादेश का अपमान करना है। जनता का निर्न है सब को स्विकारना चाहिए। चुके हैं कि 24 के चुनाव में सपा भाजपा को उखार कर भी दम लें। अभी तो चुनाव में जो वी रेल्ट आए हैं। बैसे तो समाजवादी पार्टी ने देखे बड़ी टक कर दी है भाजती जनता पार्टी को। और आगे हम इसकी समीच्छा करेंगे और समीच्छा में जो भी कमजोरियां थी उसे दूर करेंगे। और इसलिए दूर करना है कि 2024 में समाजवादी पार्टी जनता पार्टी को चुनावती के रूम में समाजवादी पार्टी चुनाव में आएगी। हमें वोट परियात मिला है सरकार की जो जिस तरीके से काउंटिंग की और जिस तरीके से जो इलेक्शन की जो स्टेटिजी थी उसमें वो सफल हुए कई पार्शिदों को हरवा दिया उन्होंने। यह तो हार जीत की बात है कहीं मैनुपलेशन हुआ कहीं सचमुछारा लेकिं सच्चा ही यह है कि हम जन्हित की बातों को दोहजार चौबीस से सटकों पर लाके जमीन पर लाकर जनता का ध्यान आकर्शित करें। आमें रामार में दिखा हुआ कि इसकी जैसी भावना होती है इसी बातों तो जैसा इन्हों की सरकारे नहें तीस साक्षित समाजबादी पाटी और भाजपा की इस तक्रार के साथ ही भाजपा पर हमला बोलने में बाकी विपक्षी दल भी पीछे नहीं सब ही करनाटक का उदाहरन दे रहे हैं और 2024 में यूपी में भी भाजपा की हार की भविश्यवानी में जुखे हैं देखे मैं फिर कह रहा हूँ आपसे असी तो छोड़ दीजिए अपकी आठ के लाले पड़ जाएंगे राज नीटी में कदम कदम पर नीटी बदलती है अब सब की नजर इस बात पर है के हार के सलसिले को तोड़ने के लिए अखिलेश कौन सान नया प्रयोग करते हैं आपसे बदलती है